दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आपको बताते हैं अगर आप भी बहिंदर सिंग दोनी के फैन है तो इस वीडियो को लाइक चरूर कीजिएगा जी हां दोस्तों आपको बताते हैं कि अभी तक चैने सूपर किंग का प्रजर्शन भी हच शांदार रहा है टीम पॉंट स्टेबल में इस समय टॉप पर चल रही है इसके अलावा फैन्स इसी उमीद में है कि इस बार आई पिल में चैने की टीम खिताब अपने नाम करेगी इस बीच चैने के लिए युवा बलेवाज रितुराज गाईकवाड नई खोश के रूप में सामने आए हैं टीम उनके प्रदर्शन पर काफी ज़्यादा निर्बर कर रही है दरसल रितुराज गाईकवाड चैने की टीम में संकट मोचक की भूमिका में नजरा रही हैं पहले मैच में जहाँ उन्होंने नाबाद 88 रन की पारी खीली थी इसके अलाबा बागी के मैच में 38-40 रन बनाए इसके अलाबा इस सस्त्र में उन्होंने 10 मैचों में 365 रन बनाए हैं वो चैने सुपर किंग के तरफ से सबसे ज़्यादा इस सस्त्र में रन बनाने वाले बल्लेवाज भी हैं दरसल चैनिस उपर किंग के सलामी वलेवाज रितुराज गायकवाड का कहना है कि टीम जब भी दवाव महसूस करती है तो कप्तार महिंदर सिंग धोनी के शांत ब्यवहार के चलते उससे उभरने में मदद होती है। गायकवाड का मानना है कि टीम में कई अनुभावी खिलाडी हैं जो दवाव की प्रस्थिति को समभालना जानते हैं। गायकवाड ने आगे कहा दोनी काफी शांत रहते हैं। पारे टीम के कई खिलाडी हैं जो अंतरास्टेस्टर पर भी दावाव झेलते हैं मुझे लगता है कि दावाव की घड़ी में वो सभी शांत रहते हैं और उन्हें पता होता है कि हम मैच जीत जाएंगे कि दोस्तों ऐसे में ये भी देखना काफे दिल्चस्प होगा कि क्या इस बार सीएस के एक बार फिर आईपिल का टाइटल अपने नाम कर पाती है या नहीं आपको क्या लगता है हमारे कमेंट बॉक्स में शेरूर बताएं